नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताजा वीडियो में। यह वीडियो कुम्भ राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि 12 फरवरी सुबह 7 बजे से कुम्भ राशि वाले जातकों के जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है, बड़ा धमाका होने वाला है। मित्रों, आपके जीवन की काया पलट होने वाली है। मित्रों, आपको बताएंगे कि किस पल आपको कौन से क्षेत्र में कैसा व्यवहार करना चाहिए, कौन से क्षेत्रों में लाभ की प्राप्ति की उम्मीद कर सकते हैं, कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें आपको समझदारी से कार्य करने होंगे। जो अनपढ़ हैं या जो मूर्ख हैं उन लोगों के से किस प्रकार आप दूरी बना सकते हैं, या फिर आपके जीवन में किस प्रकार खुशियां आनी हैं, आपको कौन सी समस्याओं का समाधान मिलने वाला है। इसके साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि कुम्भ राशि के जातकों के कुंडली में इस समय ग्रहगोचर का मोल बहुत ही अनमोल रहने वाला है, जिनकी वजह से आपके रुकी पड़ी सारी की सारी व्यावसायिक योजनाएं, कार्य क्षेत्र में लाभ की प्राप्ति होंगे, सामाजिक स्थितियों में आपको बढ़ावा की प्राप्ति होंगी, लाभ ही लाभ होने वाला है। वहीं प्रॉपर्टी से संबंधित कई प्रकार के कामकाज आपके पूरे भी होने वाले हैं। तो मित्रों, आप लोगों से अनुरोध करेंगे कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि कुम्भ राशि वाले जातकों के जीवन में कल का दिन बहुत ही खास रहने वाला है। तो लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तथा माता रानी के सच्चे भक्त अगर आप हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना ना भूलें। तो मित्रों, कुम्भ राशि के जातकों के सामाजिक स्थितियों में बढ़ावा दिलवाने वाला है। आपको ये विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। आपको इस समय जीवन साथी की प्राप्ति होंगी। आप इस समय माइग्रेशन, चिंता, तनाव को दूर रखकर कार्य कर सकते हैं। आपको इस समय प्रॉपर्टी से संबंधित कोई नई डील को प्राप्त करने के मौके भी प्राप्त होने वाले हैं। कुम्भ राशि के जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने मन को शांत रखें और व्यवहारों पर नियंत्रण रखने की अवश्य कोशिश करें। इस समय आप समझदारी से काम करेंगे तो आपके सारे कार्य भी अवश्य पूरे होंगे। इस समय आप अपने कार्यशैली में नया प्रयोग कर सकते हैं। कार्यशैली में नया प्रयोग करना आपके जीवन के सारी शैलियों को पूर्ण कर सकता है। आपके कार्यों को प्रशंसा मिलेंगी, आपके काम सफल होंगे, किंतु आपको थोड़ी सी सावधानी अवश्य बरतनी होगी। कुम्भ राशि के जातकों को अनावश्यक खर्चों का सामना भी करना पड़ सकता है। मित्रों, खर्च तो रहेंगे, परंतु वह कहते हैं ना, जो बुद्धिमान होते हैं वह खर्चों को, जो व्युत्पन्न होते हैं उनको भी अनुकूल बना लेते हैं। ऐसे में कुम्भ राशि के जातकों के बुद्धि विवेक में बढ़ोतरी होंगे। विद्यार्थियों को परीक्षा के बड़ी सफलता मिलने वाली है। आप धर्म और समाज से जुड़ा कोई कार्य कर सकते हैं। मित्रों, अचानक से शाम के समय आपको कहीं घूमने फिरने की योजना बनाई जा सकती है। वो थोड़े ही तत्काल समय के लिए वह स्थगित भी हो सकता है। मित्रों, आप लोगों से अनुरोध करेंगे कि आप इस समय किसी भी कामकाज में बेकार की गतिविधियों में शामिल न हो, बेकार की यात्राओं से आप बचें। इस समय घर परिवार का ख्याल रखें, कामकाजों को पूरा करने की कोशिश करें। स्त्री वर्ग से आपको पूर्ण सहयोग की प्राप्ति होंगी। कार्यस्थल पर प्रशंसा और सफलता की प्राप्ति का पूर्ण योग बन रहा है। आपके कामों को प्रशंसा मिलेंगे, वरिष्ठ लोगों का सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। कुम्भ राशि के जातकों को आर्थिक मामले में बड़ों का सहयोग भी इस समय ले सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेगा। अनावश्यक खर्चे भी आपके सामने आ सकते हैं, जिन पर आपको नियंत्रण रखने के विशेष प्रयास करने होंगे। आप धर्म और समाज के कार्यों से जुड़ेंगे, आपके मान सम्मान में इजाफा होगा, पारिवारिक जीवन भी सुखमय बना रहेगा। कुम्भ राशि के जातकों को जीवन में हर वक्त खुशी की प्राप्ति होंगी, जिनके लिए आप काफी ज्यादा प्रयासरत थे, काफी व्याकुल थे। आपके मन में सारी की सारी भावनाएं जागृत होने वाली हैं। आपको खुशियों की प्राप्ति होंगी, नए क्षेत्र से जुड़ने और पैसे कमाने के मौके भी प्राप्त होंगे। वहीं आपको इस समय जो भी कई प्रकार के कामकाजों को कर कर अपने दिमाग में तनाव को इकट्ठा कर रखे थे, उन लोगों को इस समय आर्थिक स्थितियों में बदलाव देखने को मिलेगा। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से धन संबंधित कोई फायदा हो सकता है। जितना आप गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करेंगे, उतनी ही तेजी से प्रगति करते हुए समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। रिश्तेदारों के साथ चल रहे मनमुटाव दूर होंगे। आप अपने घर परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत कर सकते हैं। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होंगी। आपके थोड़े से प्रयास सभी कार्य सिद्ध होंगे। सामाजिक कार्य के करने की प्रेरणा जागृत होंगी। आपके द्वारा किया गया नया कार्य भी सफल होंगे। आपको अपनों के प्रति अपने दिन को बेहतर बनाने का मौका मिल सकता है। आप कुछ नए कार्य को करने का प्रयत्न कर सकते हैं। दोस्तों की ओर से आपको अच्छी मदद मिल सकती है। शेयर बाजार में निवेश कर सकते हैं और कुछ बड़े कार्य भी आपके बहुत ही जल्द खत्म होंगे। पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे। आपको पार्टनर की ओर से अच्छा सहयोग मिल सकता है। जीवन साथी की भावनाओं को समझने का प्रयत्न कर सकते हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से जीवन में लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। आपके दुखों का अंत होंगे। आपके जीवन में सभी प्रकार के सुख समृद्धि की प्राप्ति होंगी। आपको अपना सच्चा प्यार मिल सकता है। लव लाइफ के मामले में किए गए प्रयास सफल होंगे। पति और पत्नी के बीच रिश्तों में मधुरता आ सकती है। अपनों के साथ आपके सभी पारिवारिक सहयोग मिल सकता है। आपको बिजनेस के व्यापार में अचानक से धन लाभ मिल सकता है। आप अपने सभी प्रकार के कर्जों से छुटकारा पा सकते हैं। व्यापार व्यवसाय में उन्नति का योग मिल सकता है। नौकरी पेशे वाले लोगों को नौकरी में उनके सहयोगियों का पूरा साथ मिल सकता है और नौकरी में तरक्की होंगी। परिवार का माहौल खुशनुमा रह सकता है। आपको उच्च पदों की प्राप्ति होंगी। आपके पास समय की अधिकता रह सकती है। आपका समय मौज मस्ती में निकलने वाला है। शनिदेव जी के आशीर्वाद से आप अपने सभी कार्यों में सफलता को प्राप्त करने वाले हैं। परिवार की आर्थिक स्थितियाँ मजबूत होंगी। व्यापार व्यवसाय में आपको बेशुमार धन की प्राप्ति होगी। आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त कर सकते हैं। आपके जीवन में खुशियों का आगमन होने वाला है। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने कामकाज की योजनाओं को पूरा कर सकते हैं। आपके सभी योजनाओं पर धैर्य से काम लेंगे। आपके द्वारा की गई मेहनत का अच्छा नतीजा मिल सकता है। अचानक से आपको लाभ के कई अवसर भी हासिल होंगे। घर में किसी खास मेहमानों का आगमन हो सकता है, जिनसे कि घर परिवार का माहौल आपका खुशनुमा रह सकता है। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में विशेष बड़ा महासंयोग का निर्माण हो रहा है, जिनसे कि आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होंगे। रुका हुआ पैसा भी आपको मिल सकता है। बातचीत करने का तरीका भी आपका अच्छा रह सकता है। आप अपने जीवन साथी के साथ अपने मन की बातों को शेयर कर सकते हैं। किसी भी तरह का निवेश या नया काम करने का विचार आप अपना सकोगे। आपके ज्यादातर फैसले भी सही साबित होंगे। आपको जीवन में लाभ की प्राप्ति होगी। आपको जीवन के सभी दुख तकलीफों से छुटकारा मिल सकता है। आपको संतान सुख की प्राप्ति होगी। आपको शिक्षा के क्षेत्र में विशेष बड़े और शुभ अवसरों की प्राप्ति होगी। आपकी वाणी ही आपके हर कार्य को पूरा करवा सकते हैं तथा आपके कुंडली में विशेष प्रकार का नया योग बन रहा है, जिनसे कि आपको जीवन में प्रसन्नता की प्राप्ति होगी। आपको महत्वपूर्ण दस्तावेजों को समबद्ध तरीके से रखने का प्रयास करने होंगे। आपके जीवन में आपकी किस्मत भी चमकने वाली। आपको धन लाभ हो सकता है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको नौकरी में पदोन्नति मिल सकती है। आप अपने किसी करीबी लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। आप किसी नए कारोबार की शुरुआत कर सकोगे। आपको अपने जीवन में खर्चों में बढ़ोतरी करने के मौके मिल सकते हैं। आपको जीवन में संपत्ति से जुड़े दस्तावेजों को तैयार करने से आपको सावधानी बरतनी होगी। आप अपने व्यापार व्यवसाय में विशेष बड़ी खुशखबरी को हासिल कर सकते हैं। आपको जीवन के तमाम दुख तकलीफों से भी छुटकारा मिल सकता है और कार्य क्षेत्र में सोची गई रणनीति भी आपके काम आ सकती हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से जीवन में लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके मिल सकते हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी सफलता हासिल होंगी। आपको शासन सत्ता का सहयोग मिल सकता है। रोजगार के क्षेत्र में आपको तरक्की हासिल होंगी। परिवार के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद मिल सकता है। पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने की कोशिश कर सकते हैं। आप अपने किसी काम को लेकर उत्साहित रह सकते हैं। आप लोगों पर शनिदेव जी की कृपा रहेंगी और शनिदेव जी की कृपा से आप लोगों को जीवन में खुशखबरी मिल सकती है। आपको जीवन के सारे दुख तकलीफें समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। व्यापार व्यवसाय में लाभ की प्राप्ति होंगी। नौकरी के क्षेत्र में किए गए प्रयास सफल होंगे। लगातार बार बार प्रयास करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। जीवन में आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिल सकती है। आपको जीवन के समय आनंददायक रह सकता है। पारिवारिक विवादों से दूर रहने की आवश्यकता होगी। आपको लय और शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। जीवन में आपका सबसे बड़ा संयोग बन रहा है। आप अपने जीवन में भारी धन लाभ को प्राप्त कर सकते हैं, जिनसे कि आप तेजी से प्रगति कर सकोगे। लगातार किया गया प्रयास भी आपके लिए लाभदायक रह सकता है। माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि आपके ऊपर बढ़ रहेंगी। दोस्तों के प्रति सतर्क रहने की आवश्यकता है। आपको जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी हासिल होंगी। उन्नति के मार्ग खुल सकते हैं। आपके जीवन में पैसे कमाने के मौके मिल सकते हैं। जीवन शैली में बदलाव करने की जरूरत होगी। दूसरों की आलोचना से परेशान न हो। आप अपने अड़ियल प्रवृत्ति व्यवसायिक नुकसान का कारण बन सकते हैं। आपको नौकरी बदलने का विचार, आपकी योजनाएं सफल होंगी। आप अपने करियर में प्रगति कर सकते हैं। आने वाले सारी की सारी बाधाओं को दूर कर सकते हैं। आपको संपत्ति की बिक्री में पैसे कमाए जा सकते हैं। नई योजनाओं के तहत आप अपने कार्य क्षेत्र में अनोखे परिवर्तन कर सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपको समय बिताने की कोशिश करनी होगी और नशे की आदतों से भी आपको दूर रहने की जरूरत रह सकती है। आप अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने की अवश्य कोशिश करें। आप लोगों का मन काफी प्रसन्न होंगे। आपके जीवन में आपको जीवन साथी का सहयोग मिल सकता है। अविवाहित लोगों को भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से विवाह के मौके मिल सकते हैं। आप लोगों को वाणी में मधुरता रखने का प्रयास करने होंगे। आप लोगों को परिजनों के साथ प्रशंसा की प्राप्ति होगी। मन में उत्साह बढ़ सकता है, जिनसे कि कार्य की गति होगी। आपके खर्चों में कमी होगी तथा सामाजिक लोगों के साथ आपके जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी मिल सकते हैं। आपको संतान से सुख की प्राप्ति होगी और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके धन संपत्ति में बढ़ोतरी होंगी। जो लोग बिजनेसमैन हैं वे अपने बिजनेस को और आगे बढ़ाने की सोचेंगे। आप अपने जीवन में कुछ दिनों में चल रही परेशानी को दूर कर सकते हैं। आप अपने जीवन साथी के साथ मन की बातों को शेयर कर सकते हैं। आपके मन को शांति मिल सकती है और किसी भी कार्य कागजी कार्रवाई को आप सावधानी से करने की कोशिश करें। किसी को भी बिना सोचे समझे उधार देना आपके लिए मुसीबत बन सकता है। आपके द्वारा किया गया धन निवेश भी भारी लाभ करवा सकता है। नौकरी पेशा वाले लोगों को खुशखबरी मिल सकती है। बाहर जाने का मौका भी आप लोगों को मिल सकता है। आप किसी खास इंसान से मिल सकते हैं। आपका आने वाला समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। सरकारी गतिविधियों से लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में बहुत ही बड़े खुशखबरी की प्राप्ति होने वाली है। आप अपने कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति करने वाले हैं। इस समय आपका भाग्य भी आपका साथ दे सकता है। आपको जीवन में शुभ परिणामों की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में भी आपको खूब सारे धन दौलत की प्राप्ति होने वाली है। आप अपनी क्रिएटिविटी की वजह से बहुत ज्यादा फायदा भी प्राप्त करने वाले हैं। आपके शत्रु भी परास्त होंगे, धन लाभ भी होगा। आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखने होंगे। आपके लिए समय आर्थिक रूप से बहुत ही अच्छा रह सकता है। आपको संतान सुखों की प्राप्ति होंगी। आपकी परेशानियां भी दूर होंगी। आर्थिक स्थितियां भी मजबूत होंगी। आप लोगों के मान सम्मान में बढ़ोतरी होंगी। लोगों के बीच आपकी तारीफें हो सकती हैं। आपको रोजगार के अवसरों की प्राप्ति होंगी। आप अपने कार्यों में सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। आय के साधन बढ़ सकते हैं, जिनसे कि आपको खूब पैसे की प्राप्ति होंगी। आप लोगों के जीवन में उत्साह में वृद्धि होंगी। आपको जीवन में खूब पैसे कमाने के मौके मिल सकते हैं। व्यापार व्यवसाय में मुनाफा मिल सकता है।
आपके सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है। आपको किसी भी प्रकार के कोई भी कोर्ट कचहरी के मामलों को सुलझाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपकी मनोकामनाएं भी अवश्य पूरी होंगी। आपको अपने पिता के सेहत का ध्यान रखने होंगे। आप अपने कार्य क्षेत्र में कठिनाइयों को दूर कर सकते हैं। आप अपने मेहनत और विश्वास के जरिए जीवन में कारोबार को सफलता को हासिल कर सकते हैं। आपकी वित्तीय स्थितियां भी काफी अच्छी होंगी। कार्य क्षेत्र में भी आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे। आपका भाग्य भी आपका मजबूत रह सकता है। आप अपने कार्य क्षेत्र में अस्थायी रूप से काफी ज्यादा जीवन की प्राप्ति कर सकते हैं। आपको तमाम प्रकार की बुरी शक्तियां और समस्याओं से परेशानी से भी निजात मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में सोची समझी रणनीति भी आपके काम आ सकते हैं। बेरोजगार लोगों को बड़ी कंपनी द्वारा नौ, नौकरी की पेशकश की जा सकती है। परिवार में आपको सम्मान की प्राप्ति होंगी। अधिकांश समस्याओं से भी आपको समाप्ति मिल सकती है। सामाजिक क्षेत्रों में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले सकते हैं। आपके द्वारा पुराने परिचितों भी उपयोगी रह सकता है। परिवार में सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने अंदर में नई ऊर्जा को महसूस कर सकते हैं। आपको बहुत सारे शुभकामनाओं की प्राप्ति होंगी। सामाजिक क्षेत्र में लोकप्रियता को प्राप्त कर सकते हैं। आपको जीवन में नए लोगों के साथ दोस्त बनाने के मौके मिल सकते हैं। अदालती मामलों में आपके फैसले विपक्ष में होंगे। जीवन में लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं।